तुम्हारा शक्स सही है वालवीर तिमनासा ने विवान की आत्मा को चिंटू के शरीर में गैद कर लिया है लेकिन मैंने तो विवान के शरीर पर सुरक्षा कवच लगाया था तो फिर तिमनासा कामियाब कैसे हो गई आत्माओं की अद्ला बद्ली करने के लिए तिमनासा ने एक जादूई कीड़े का इस्तिमाल किया है और इस कीड़े की मदद से वो काल विधी को अंचान देना चाहती है काल विधी? जिस तरह तिमनासा ने बालपरी को अपने वश में कर लिया है उसी तरह काल विधी के जरीए वो विवान को भी हमेशा के लिए अपने काबुदे करना चाहती है हम ऐसा नहीं होने दे सकते शार्या तिमनासा को काल विधी पूरे करने से हम रोकेंगे लेकिन उसके लिए हमें यह पता लगाना होगा क्या खिर तिमनासा काल विधी में करने के आवाली है तिमनासा इस विधी की शरुवात काल हवन से करेगी उसके बाद वो चिंटू के शरीर से विवान की आत्मा को बाहर निकालेगी इस दौरान तुम्हारे पास सिर दशनों का समय होगा सिर्फ दस शड़ों में हमें विवान की आत्मा को उसके शरी में वापस डालना होगा हाँ, क्योंकि इससे जादा देर अगर किसी की आत्मा शरीर से बाहर हो तो फिर वो कभी अपने शरीर में वापस नहीं लोड़ सकती इसका मतलब हमें विवान के अंदर जो चिंटू की आत्मा है उसे भी काल लोग साथ में लेकर जाना होगा ताकि उससे चिंटू के शरीर में डाल सके कुछ याद आये जगा देखकर तुम्हें कैसे आत होगा तुम तो अस वत भी होश थे लेकर आज तुम होश में हो आज तुम अपनी आखों से देखोगे सब कुछ अब तुम देखोगे खुद को बालवीर से कालवीर बनते होए तुम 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 दीखोगे चाहे तुम कुछ भी कल लो पार्टनर तुम्हें ज़रूर रोकने आएंगे वही तो मैं चाहती हूँ कि तुम्हारा पार्टनर जल्द से जल्द यहाँ आजाए ताकि वो भी तुम्हें बालवीर से कालवीर बनते हुए देख सके अपनी आखोंसे तुम्हारी इच्छा कभी पूरी नहीं होगी तुम नासा पार्टनर तुम्हें छोड़ेगा नहीं तिम्ना से हमें इसका कालसनान इन रेद के कणों के खतम होने से पहले ही करना होगा और एक बार कालसनान हो गया फिर विवान की आत्मा हमेशा हमेशा के लिए बन जाएगी कालवीर और वो बन जाएगा हमारा खुलाब और इस बीच में अगर बालवीर आ गया तो तो उसे आने देना विधी पूरी करने के लिए मुझे विवान के शरीर की भी ज़रत पड़ेगी जो बालवीर ही लेकर आएगा सिफ ये ध्यान रहे कि इस विधी में वो अडचन पैदाना कर सके चिंटू बेटा तू कहां चला गया है ममी अगर आज शाम तक मेरा चिंटू वापस नहीं आया ना तो ममी ने ने ममी मैं आगया हूँ अमारे जले पर नमाख चेड़क रहे है विवान नहीं नहीं चीटी मैं नमाख क्यो चेड़कूंगा बल्कि मुझे तो बाता है कि तू मेठे के शोकी रहे है तेको विवान अरे बापा मैं विवान नहीं मैं चेंटूए हूँ इस विवान के शरीर में ये क्या मजाख है नहीं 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 बापा मैं मजाग नहीं कर रहे हूँ मेरा यकीन कीजी ना मैं चेंटूए हूँ विवान हमारे घर में इतनी बड़ी ट्रेज़डी हुई है पहार टूटा है हम पे और तुझे मजाग सूच रहा है रुख मैं तुझे बताती हूँ रुख मैं नहीं ममी नहीं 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 रुख जा मिवान तो प्रेशान कर दिया इस लड़के ने देखिये मैं समझाता हूं चिंटो को मतलब विवान को विवान को तो प्रेशान को मेरे खिलाव कर चुकी है इसलिएब मुझे कुछ करना होगा इस बार तो हमारी बहरानी को पका वो मिली की, वो कामियाभी लगता तो ऐसा ही है, लेकिन जो हमें लगता है हो वो होता नहीं है और जो होता है, वो सदली की तरह जोड से लगता है एए इस आप मैं नहीं बोल रहा हुआ कालो पाले बोलते एए क्या हो रहा है मेरे साथ मैंने तुन नहीं बुला फिर भी बालविर आया चिंटो चिंता मत करो हम तुम्हारी मदद के लिए आये हमें पता है कि तुम्हें कोई परिशानी है यह मस्ती परी है हेलो मस्ती परी हेलो चिंटो तुम ऐसे भाब क्यों रहते वो देव भाया और मेगा दीदी ने मिलते मेरी आत्मों को इस विवान की शेरीर में डाल दिया है यह सब तुमसे किस ने का परी आंटी ने वो परी आंटी नहीं थी दिमनासा थी काल लोग की भायरानी उसे ने तुम्हारे साथ यह सब किया है इसको मतब देव भाया और मेगा दीदी बिलकुल बेकसूर है हाँ चिंटो लेकिन तुम चिंदा मत करो हम तुम्हारी मदद करेंगे आज सच में यकीन हो गया कि बालवीर और परियां भी होती है हमें पहले यहां से जाना होगा चलो आप लगेगा सत्मा ममी नहीं यह कहां आ गया हमारे पास विवान की आत्मा को वापस उसके शरेर में डालने के लिए दस शड़ो का ही वक्त है रुकावट के लिए खेद है आओ बालवीर बस तुम्हारा ही इंतजार था परियो चिंटू की सुरुक्षा करो परियो तुम्हारा ही वक्त है थावट कर दोड़ गाने के लेगां है अद्ट्छ करना तो खोपँः परियोוכ तिमनासा की विदी को तोड़ने के लिए मुझे कुछ करना होगा द्वनी बरी हाँ बालवीर व्योगान के शरीर को मुर्तिक लिपास ले जा हमें उसकी आत्मा तुरंत उसके शरीर में डालनी होगी ठीक है बालवीर पर बालवीर जल्दी करिए बालवीर हम जिंटो के पास पहुच चुके है ठीक है तवनी परी जल्दी करिए झाल झाल बालवीर, तुम्हारे जादू का असर क्यों नहीं हो रहा है? हमें भिवान के आत्मा को उठाना चाहे है बालवीर शायद काम बन जाए बस अब कुछ पल और फिर विवान हमेशा के लिए बुरी शक्तियों का गुलाम बन जाएगा तुम्हारे जादू नहीं जल रहा है? तुम्हारी माँ है बालवीर उसके साथ जो करना है करो आत्माओं की अदला पदली करने के लिए तिम्नासा ने एक जादोई कीडे का इस्तिमाल किया है परियो कालवीधी को रोकने के लिए उस जादोई कीडे को मारना होगा इन्हों नहीं मुझे सिखाया है अच्छाए और सच्चाए की जीत के लिए अगर अपनों का भी बलिदान देना पड़े तो पीछे नहीं हटना चाहिए मुझे फर्क नहीं पड़ता तुम इसके साथ क्या करोगे जो करना है करो दे दो अपनी मा का बलिदान छोड़े मुझे मा अच्छाँ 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 परी अच्छाँ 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 हुआ ह Crispy आपतुम द्यान थोड़ा कच्छा है तुम्हारा तिम्ना से, अगली बार थोड़ा समल कर एक पल भी देर कर दी होती है ना अपने बाठर, वो हाथ तो में गया सा काम से पालवी जी, ये विवान आपको पार्टनर क्यो बला रहा है इस मैसा क्या खास है, जो मुझ में नहीं है छोटा पेट और बड़ा दिमाग ए विवान, चिंटू, हर इंसान इस दर्दी पर किसी खास मकसद से पैदा होता है लेकिन इसको तो अपने मकसद मिल चुका है ना, खाना ओके, ओके, स्वारी मुझाल रहा है ना, विवान मकसे नहीं, अब मैं तुझे और भी जलाऊंगा मैं हर किसी को बताऊंगा बालवी मेरा बेस्ट फ्रेंड है मैंने और बालवी ने तिमना सा अंटी को मिलकर सबक सिखाया था नहीं चिंटू ये एक सिक्रेट है और तुम्हे भी इसे थिक्रद ही रखना हो खा मैं यहां क्या कर रहा हूं ऐपी नियर चिंटू हैप़ 2002 हैपिनियुयः देव विजा हैपी नहीं एंपिनियुयं वेवन हैपले नुईयुयर अरे चिंटो, तू मिजरो, सब लोग में कहा डून रहे है, तुम कहा चला गया थे, मम्मी डाड़ी किते परेशाने पता है, लाल बगीजे में सफेद आती, गास शड़ता हुआ पाया गया, यह दोनों बात या लग है, चल, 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 कानून जी, हैपी नुए, हैपी न Thank you, and same to you When you wish for a instant Thank you, and same to you, Chintu, Thank You, and same to you Vivan The same to you, Megaji Let's go Come on... Sorry, Chintu What are you acting this way? सब्वे सब़्ादे को महटने बात नहीं है मैं वेसे विव सब्सार है एड है, है house के तुम के टूमनाना चाहते थे हाँ पार्टन, फिर दाश्रम में जाके लोकों की सेवा करना तो फिर जाओ, नेक काम में देरी क्यों? हाँ, अभी जाता हूँ भूख लगी है, भूख लगी है, ममी जल्दी लाओ ना हाँ, हाँ, खुशी विवान ये लो वाँ, तुम लोग का नाश्ता मेरी फेवरेट है, तु थो हमें ठाई का अपना फेवरेट बहुता है दीदी, जल्दी है मेरी सब्सक्ते फेवरेट है क्योंकि ये भी मेरी तरह दिखने में गोल मुल लगती है बर है दिल चे मीटी और जीदी जादी खबरगार खुशी के हिसे के जलेबी को हाथ भी मत लगाना ठीक है दीदी, आप कितना धीरी धीरी खा रही हो इतनी धेर में तो आपके बलेट के हाथ ये जलेबीया ठंड ही हो जाएगी मैं आपकी मनदद कर जूँ नाई दीदी, ये टेडी मेडी जलेबीया आपके सीधी साथी भूले भाले भाई से जादा इंप्रेंट हो गई हाँ, क्योंकि भाई बेन के प्यार से भी जादा इंप्रेंट होता है ममी का ओडर और ममी ने खा इन जलेबीयों को हाथ में मत लगाना ठीक है, तो मैंने ही हद लगाउंगा जलीबी को, लेकिन पूरी प्लेट को हद लगा लूँगा, विवान रोको! उन्हें तिम्नासा को देखा है क्या? अच्छा, भाहिलानी तो आपकी अभिन्नम मित्र है, दर्ती लोग की भाशा में मूलू तो, पी एफ एफ, बेस्ट फ्रेंड फोरेवर, अरे वो तो आपको पता होगा न वो कहा है, भाहिलानी अभी, ये तुमारे हाथ में कैसा विचत्र फल है तिम्नासा, ये विचत्र नही नहीं, पिशेश फल है विर्मार, अरे काल लोक में एक फूल तक नहीं खिलता, फल कहां से खिलेगा, हम्, बात तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, तौबा-तौबा, कहीं साल पहले मैं अंतरिक्ष में एक बीज की खोज में गई थी, जहां मुझे एक ग्रह के ऊपर वो ब यसे एक फल का सुवाद चाहोगे? तो बता हूं कौन चखेगा इस फल का सुवाद सबस्टे पहली है? एक काम करते हैं, मैं इस फल को तुम दोनों की तरफ उचलते हूं, ये फल जिसके भी हाथ लगा वो इसका सुवाद चखेगा, ठीकि? यस रहेगा! मैंने मना किया था ना जलीबी को हाथ लगाने से लेकिन मम्मी इसमें मेरी क्या करती है यह जलीबी यह इतने टेस्टे क्यों बनती है इतना लालच अच्छा नहीं होता विवाण लेकिन मम्मी यह जलीबी यह तो है लगता है तजे लालची राजा की कहानी सुनाने ही पड़ेगी अब लालची राजा जिसे वर्दान मिला था कि वो जिस चीज को हाथ लगाएगा वो सोने की बन जाएगी और एक दिन वो इतना लालची बन गया कि बाकी चीजों के साथ बेटी को भी हाथ लगा दिया और वो सोने की मूर्थी बन गई समझा कुछ प्रमजिया लालच बुरी बला है यह लो दीदी आपकी जले भी आँ अधि नन्य उंगली एः भोड़ा दे रहे है एः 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 और अधिया हूं कर रहा है देना मुझे आः इसको क्या हो गया यही तो इस प्फल का कमाल है जब्दाली के इस प्फल को खाने वाला व्यक्ति जिसे भी छुएगा वो पत्थर का बन जाएगा विवान अब देखती हूं कैसे बचाएगा तुम्हे बालवीर